नमस्कार सांतियों आप सभी का स्वागते गुड मॉर्निंग सभी को और जल्दी से सभी दोस्त उड़ जाईए और आज आपका होने वाला रासायन सास्त्र का पेपर कक्चा बारवी देखिए यहाँ पर मेरे द्वारा जो कुशन आपको बताय जा रहा हैं 18 मार्च के पेपर करके लिए तो इस्टुडेंट्स आज आईए और अपनी तैयारी को अंतीम रूप दे दीजिए पेपर आपका जो आज आने वाला है उसमें कौन सा प्रेशन आने वाले हैं कौन सा अब्जेक्टिव आने वाले हैं पूरे के पूरे बहुत सारे यहां से आपको छपे हुए मिलेंगे तो इस्टुडेंट्स वीडियो को लाफ्ट तक देखीगा और हो सके इस वीडियो तो अपने दोस्तों को शेर करके आप अपने दोस्तों को भी जगा दो सुबह के पांच बच चुके हैं और लाइव क्लास आपको मिल चुकी है जल्दी से उठ जाईए अपने और अपने पृष्ण पत्र को पढ़के उत्तर दीजेगा और एक भी कोशन आपका गलत नहीं होना चाहिए सभी प्रिश्णों के उत्तर आपको द्यान पूरवक लिखना है आपका कोई भी कोशन गलत नहीं होना चाहिए यहाँ पर हम बदोस्तों बताएंगे उनको भी तो स्टार्ट करते हैं पहले कॉश्चन से चलिए तो बिनादेर की हाम स्टार्ट करते हैं कॉश्चन क्रमांक पहला सित्तर नंबर का पूरा पेपर आपका छपेगा हीमांक वो अवनयन इस्तिरांक के एब की इकाई है तो इसकी जो इकाई होगी वो होगी के के जी एम एल की घात माइनस एक राइट अंसर होगा अगला कोश्चन आदर्स वीलियन के लिए असत्य है तो आदर्स वीलियन के लिए इनमें से कौन सी बात असत्य है उप्सन आ, उप्सन बा, उप्सन साह और उप्सन दा तो इसमें आपका जो करेक्ट अंसर हो जाएगा वो जाएगा उप्सन सा अगला प्रेशने देखेंगे विद्दूत अब घटे की सांद्रता बढ़ाने पर विद्दूत चालकता गटती है बढ़ती है आप परिवर्तित रहती है आउप्सन बाउप्सन साउप्सन या दाउप्सन तो इसमें आपका करेक्ट अंसर हो जाएगा बढ़ती है बाउप्सन आपका करेक्ट होगा अगला प्रिश्ण एनोड पर सदेव होने वाली पृतिकिरिया है तो एनोड पर सदेव होने वाली जो पृतिकिरिया है वो है आकसी करन कोश्टक में AP और CN इंटू 6 कोश्टक बांद केंद्री दातू आयन की समन्वे संक्या है तो इसकी जो समन्वे संक्या हो जाएगी वो हो जाएगी 6 छे राइट अंसर होगा अगला प्रिश्ण है EDTA लिंगेड है एक दंती दी दंती तिरी दंती या सस्ट दंती तो इसमें आपका हो जाएगा उत्तर सस्ट दंती लाफ्ट वाला उप्सन आपका राइट होगा अगला कोश्ण निम्न लिकित में से आइडो फार्म परिक्चन नहीं देगा तो निम्न लिकित में से आइडो फार्म परिक्चन नहीं देगा एतेनल या एतेनल या एसिटोन क्या नहीं देगा तो ये नहीं देगा मेतानल नहीं देगा अगला परिशन है रिक्तिस्थान के रूप में जितने दोस्त लाईव क्लास में जूड रहे हैं आप लोग बहुत अच्छा स्कोर करोगे यदि आप वीडियो को लाफ्ट तक देखते हैं स्टुडेंट्स पूरा कुशन पेपर आपका छपता है जो बताया जाता है उसमें से लेकिन आप क्या करते हैं सिरू में देखते हैं और भग जाते हैं तो कौन दोस्त वीडियो को अभी तक देख रहा है कमेंट बुक्स में बताईए जल्दी से जल्दी से ताकि आपका नाम हम तक पहुंच सके हाँ प्रतम कोटी अभी किरिया की अर्द आयू के सांदरता पर निर्बर नहीं करती तो इसमें आ जाएगा अभी कारक पहला वाला जो खालिस्तान है इसमें सही उत्तर आप लिखेंगे अभी कारक अभी कारक सही होगा सी यू स्कुएर प्लस आयन का जली विलियन होता है तो इसका जली विलियन होता है रंगीन रंगीन आपका उत्तर हो जाएगा अगला प्रेशन के टू सी आर टू ओ सेवन में क्रोमियम की आक्सिकरन संक्या होती है तो प्लस सिक्स होती है प्लस 6 होती है SN 1 अभी के दिया चरण ये चरणों में संपन होती है यहाँ पर आपका हो जाएगा 2 चरणों में 2 चरणों में संपन होती है एतेनल जल में के कारण घुल जाता है तो हाइट्रो हाइट्रो जन बंद के कारण के गर जाता है घुल जाता है जन बन्द के कारण के गर जाता है गुल जाता है अगला प्रिशन एतनोल जल में के कारण गुल जाता है फिनाल एतनोल की तुलना में अधिक होता है अमलिये, कैसा होता है? अमलिये होता है अगला प्रिश्ण अमीनों अमल में कार्बो क्लिसलिक समू एवं दोनों पस्तित होते हैं तो इसमें आपका एनिल एमिन होगा एमिन आपका इसमें राइट अंसर हो जाएगा तो अमिनों अमल में कार्बोक सिलिक समू एवं दोनों बस्तित होते हैं जोडी के रूप में देखेंगे उत्परेरक उत्परेरक आप मिलाएंगे तो इसको आप मिलाएंगे शक्रिय उर्जा उत पर रख को मिलाएंगे आप शक करिये उर्जा और प्रती चुम्बा किये इसको मिलाओगे जे एन स्कुएर प्लस और कारबिल एमिन अभी करिया इसको आप मिलाओगे प्रात्मिक एमिन से प्रात्मिक एमिन आपका सही उत्तर होगा चीनी को आप मिलाना है चीनी को डाइ सेकराइड से मिला लीजिए और गलूकोस को आप मिलाओगे मोनो सेकराइड और केंसर की दवा तो केंसर की दवा को मिलाओगे सिंस प्लेटिन और उबे धर्मी लिंगेड इसको आप मिलाओगे सी एन से नेक्स्ट कोश्चन आप कि स्क्रीन पर आ रहा है एक सब्द में उत्तर देना है चलिए तो इसका भी सोलूशन देखी लेते हैं गलाइको सिडिक आबंद किसे कहते हैं तो यहां पर इसका उत्तर हो जागा है मैं सिर्फ बोलूँगा क्योंकि उत्तर जो है बड़े बड़े हैं मोनो सेकराइड के दो अनू गलोको सिडिक बंद द्वारा आपस में जुड़ते हैं यह इसका उत्तर है वापिस वीडियो को पीछे करके सुन लेना जली विलियन में C2, H5, NH2 और NH2 में अधिक चारी कौन है तो यहां पर जो अधिक चारी है वो यह वाला अधिक चारी है ऐसा लिख लेना अगला दुत्यक एवं तृत्यक एमिन में अंतर करने के लिए किस अभी कर्मक का प्रियोग किया जाता है तो यहां पर हो जाएगा हिंस बेर्ग यहां पर हिंस बेर्ग अभी कर्मक का प्रियोग किया जाता है अगला प्रिष्ण चोंता ज्विटर आयन को परिवासित कीजिये तो ज्विटर आयन एक दुवी अमीनो अमल का रूप है अगला प्रिष्ण डाई एजो करण क्या है तो प्रात्मिक अमल को नाइट्रिस अमल के साथ अभी किरिया करने पर डाई एजो लवण बनता है वीडियो को पीछे करकर सुन सकते हैं विटामिन सी का रासाइनिक नाम लिखिए तो इसका रासाइनिक नाम होता है एसकोर्बिक अमल इसका रासाइनिक नाम होता है अगला प्रिश्ण है यह कौन जैसे के तिर्बुद जैसा आप देख रहा हैं यहापर T एवं तिरभु सुन्य में संबंद लिखिए तिसका जो संबंद होता है जो देखिए यहां पर एसा ऐसा पने बनाना पड़ेगा एसा और इसमें T लगना पड़ेगा T बबरबर में आपको 9 चार बटा 9 करना पड़ेगा और फिर आपको ऐसा बनाना पड़ेगा और फिर सुनने लिए न पड़ेगा ये इसमें क्या होगा संबंद होगा ठीक है एक हजार ग्राम विलायक में उपस्तित विले के मोलों की संक्या को कहते है तो इसको कहते हैं मोल लतहा अगला कोस्यन एक फिराड़े विद्दुत का मान होता है कितना होता है तो यहां पर राइट अंसर हो जाएगा 95500 उलाम next question कि और बढ़ जाएए और अगला कोश्यन है आणविक्ता का सही मान है तो सही मान हो जाएगा 1 बटा 3 जिन दोस्टोंने अभी तक वीडियो को शेर नहीं करा है शेर जरूर कर दीजेगा और चेनल को सबस्क्राब जरूर करिए ताकि वीडियो आपको मिल सके अगला कोशन आक्सिकरन संक्या होगी ये इसका जो आक्सिकरन बनेगा उसकी जो संक्या होगी कितनी होगी सुन्ये, राइट अंसर लगाएंगे सुन्ये, निम्न योगिक रजत चूर्ण के साथ गर्म करने पर acetilin देता है तो ये देता है CHL3 CHL3 आपका राइट अंसर होगा नेक्स्ट कोशन देखेंगे आप मीर बेन का तेल जो मीर बेन का तेल होता है वो नाइट्रो पैंजिन आपका राइट अंसर होगा अगला कोशन देखिए साथवा वाला विटामिन B1 है तो ये जो होता है वो होता है राइबो फ्लेविन आपका correct answer होगा अगला question देखेंगे रिक्तिस्तान के रूप में पहला question खालिस्तान के रूप में है किसी रासायनिक अभी किरिया की दर अभी कारकों के संद्रन के होती है तो यहाँ पर हो जाएगा right answer अनुक्रमानुपाती क्या लिखोगे अनुक्रमानुपाती अनुक्रमानुपाती अगला question मेथिल एनिन अमोनिया से छारिये है अधिक अधिक आपका right answer होगा अगला question प्रोटिन का बहुलक है तो एमीनो अमलग जो प्रोटिन होता है उसका बहुलक होता है एमीनो अमलग अगला question देखेंगे सेंड मेयर अभी किरिया का उत्पाद तो यहाँ पर होगा आपका हेलो बेंजिन हेलो बेंजिन आपका right answer हो जाएगा अगला question देखेंगे प्रात्मिक एल्कोहल की वास्प को गर्म एलूमिना पर परवाहित करने पर बनता है इथर इथर आपका right answer हो जाएगा अगला question कारबिल अमीन परिक्षन केबल अमीन देते हैं तो छटा question का उत्तर होगा वन डिगरी एमिन अगला question है विक्रती करन प्रोटीन की सन रचना को प्रवाहित नहीं करता तो यहाँ पर right answer हो जाएगा प्रात्मिक प्रात्मिक आपका उत्तर हो जाएगा अगला question देखते हैं और यहाँ पर सही जोडी के रूप में देखेंगे सही जोडी मिला लीजिएगा सही जोडी बनाना है नारंगी दुरूम नारंगी दुरूम को आप मिलाओगे तो इसको मिलाओगे C R O 2 C L 2 से और क्लोरी फिल को आप मिलाओगे मेगनीशियम से और कारबोनिल कलोराइड को आप मिलाओगे फास्पिन गेस से और सिक्का दातू को आप मिलाओगे कापर सिल्वर से और उदासिन सिगेंट को आप मिलाओगे सी ओ से और सरसो के तेल के समान गंद तो इसको आप मिलाओगे मेतिन आइसो थायो साइनेट और लाफ्ट वाला हमारा इसमें बचा है इसको आप मिला लीजिए जिगल नाटा उत्पररत से अगला कोश्चन चोता वाला देखेंगे जोड़ी हो गई इसकी लिंक डिस्क्रेप्शन में है जाएए और टेलिग्राम को जोईन कर लो वहाँ पर आपको पीडिप मिल जाएगा अगला कोश्चन है विलियन के 10 की घाच्छे भाग में विले की ग्राम में मात्रा क्या केलाती है तो यह क्या केलाती है रेडाक्स केलाती है इसका तो आपका पेले वाले कोश्चन का हो जाएगा पीपीएम दूसरे वाले में आपका हो जाएगा रेडाक्स अभी किरिया और तीसरे वाले में डी आक्सी राइबोस हो जाएगा और चोते वाले में आपका राइड अंसर होगा टालेन अभी क्रमक ध्यान रखिएगा टालेन अभी क्रमक हेनरी के नियम का सूत्र है तो यहाँ पर आपको हेनरी के नियम का सूत्र बताना है तो students यहाँ पर मैं आपको live line दे देता हूँ पहले लोगों को यहाँ पर बताना है इस में से और इस में से एक ये वाला cut करते हैं और एक ये वाला इन दोनों में से आपको बताना है कि B option right होगा या D इसका अंसर आप लोग मुझे comment box में बताएंगे बाकी question के उत्तर मैं आपको बताऊंगा question जितने दोस्ते live class में जुड़ चुके हैं सभी इस पहले प्रिष्ण का उत्तर मुझे बताएंगे क्योंकि आप जवाब नहीं देते हैं इसलिए question मैंने आप लोगों से पूच जा है अगला question sale इस्तिरांग x का मान तो इसका जो मान होगा वो होगा i, a i, a ठीके यह आपका right answer होगा option number c आपका right होगा अगला question बेंजिलीक हेलाइड से जुड़े कार्बन में सम करण होता है तो इसमें होगा आपका spq अगला question हिंस वर्ग अभी कर्मक का रासाइनिक सूंतर होता है c6 h5 socl2 अगला question निमन लिकित में से कोन सा आयन रंग हीन है तो यहाँ पर आपका right answer होगा cu plus अगला question जल अब घटन उपरांत सुक्रोज देता है तो यहाँ पर आपका right answer होगा एक glucose वा एक प्रक्टोस एक अणू प्रक्टोस आपका right answer होगा ठीक है c option आपका right होगा अगला question जीव तंत्र में सर्वादिक मात्रा में पाये जाने वाले जेव अणू है तो यहाँ पर आपका right answer हो जाएगा प्रोटिन्स अगला question अभी किरिया दर का मात्रक अभी किरिया दर का मात्रक तो मोल लीटर आप लगाओगे मोल लीटर ठीक है माइनस एक से माइनस एक आप लगा लगा अगला question चालकता का व्युत्क्रम है प्रतिरोध राइट अंसर हो जाएगा प्रतिरोध प्रिश नमबर तीसरा प्लस तीन आक्सिकरन अवस्ता वाले तत्तु का विन्यास देख वा रहे हैं तत्तु का परमानु किरमांग होगा तो परमानु किरमांग 26 हो जाएगा अगला question है यहाँ पर एक सामिकरन में अयूग मित लेक्टरान है तो यहाँ पर आपका अंसर होगा चोंते वाले में 3 3 राइट अंसर आपका होगा next question question किरमांग पांच वा इतनोल की वियवसाई कुतपादन विदी द्वारा होता है तो पांच वा में आ जाएगा किन 1 किन 1 आपका राइट अंसर होगा अगला परिश्ण CH2 बरबस CH2 प्लस BR2 CCl4 उतपाद है गहत 4 L की गहत 4 उतपाद है तो यहाँ पर आपका करेक्ट अंसर हो जाएगा CH2BR माइनस CH2BR ठीक है इस परकार लिख लेना अगला question दुत्यक एमिन का सामान्य सूत्र है तो यहाँ पर होगा N2NH राइट अंसर हो जाएगा अगला परिश्ण देखेंगे एक सब देखवाग के मुत्तर देना है तो मॉल प्रवाच का सूत्र लिखिए तो लिख लीजिए XA बराबर NA बटा में NA प्लस NB यह सूत्र लिख लेना अगला कुश्चन है 2A प्लस B C की अभी किरिया कोटी क्या होगी तो इसकी अभी किरिया कोटी जो हो जाएगी तीन हो जाएगी तीन दूसरे वाले में कोश्चन नमबर तीसरा AP का गहत प्लस 3 का electronic विन्यास लिखना है तो इसका electronic जो विन्यास हो जाएगा वो हो जाएगा अगला कोश्चन चोटा वाले कोश्चन की आक्सिकरण अवस्ता लिखना है तो चोटे वाले का जो राइट अंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 3 प्लस अगला कोश्चन द्वी दंतुर संग लनी के कोई दो उधारन लिखिए तो इसके दो उधारन होगा एक तो लगाईएगा आप C2O4-2 या अगला एक और उधारन NH2 कोश्टक में CH2 बंद करेंगी कोश्टक और NH2 यह हो जाएगा ठीके अगला कोश्चन Nucleoside का संगटन लिखिए Nucleoside का संगटन का संगटन लिखना है तो इसका हो जाएगा सरकरा सरकरा या चार सरकरा या चार हो जाएगा अगला विटामिन C का राशा निकना तो S-Carbic A-C-Carbic अमल A-C-Carbic अमल राइट अंसर हो जाएगा सही जोड़ी मिलाना है तो यहाँ पर सही जोड़ी हम देखेंगे A और B A-B को मला तो C-E को आप मिलाओगे लेंथे नाइट से लेंथे नाइट से मिला लीजे D-Option राइट होगा और K-2-S-9-L-4 इसको आप मिलाओगे उप सही हो जाक योगिक से और CH-3-OH को आप मिलाओगे कास्ट स्परिट से और C-12-H-22 और O-11 इसको आप मिलाओगे Lewis-6 और K-6-H-12-O-6 को आप मिलाओगे Eldo-Hexus और H-C-H-O को आप मिलाओगे K-L-0 अभी कि दिया खिक है तो यहाँ पर छूड जाएंगे ध्यान रखना यह जोड़ी होगे उसके बाद मैं जितने भी प्रिशनों को देखिए इस लाइव क्लास में करे हैं आप सभी दोस्तों ने वीडियो को शुरू से कोई भी कोशन अभी किसांत के राओं बहुत अच्चे इन सभी कोशनों को अज के पेपर ना आपको राप्त करोगे बाकी इन प्रिशनों को भी आप देख लीजेगा टेलिग्राम पर आपको वीडियो मिल जाएंगे गुनिस तक सभी प्रिशनों के उत्तर भी देख लीजे मिलते हम नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद थैंस पोर वाचिंग अगर आप